आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
तो हमारा सवाल क्या दिया गया है कि किस क्रम में जोड़ने में प्रतिरोधों को जोड़ें कि परिणामी जो प्रतिरोध हो वो अधिकतम होगा। तो पूछा गया कि, कि तो हम लोग जानते हैं कि जब हम लोग श्रेणी क्रम में जोड़ते हैं प्रतिरोधों को, ठीक है, किस क्रम में जोड़ते हैं? श्रेणी क्रम में जोड़ते हैं, plus R two plus R three plus dash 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 dash, हमने मान लिया एन है, तो इस प्रकार से हम लोग निकाल लेंगे। अगर समांतर क्रम में जुड़े हो, समांतर क्रम में अगर हमारे एन ऐसे ही प्रतिरोध जुड़े हो तो हम लोग किस प्रकार से तुल्य प्रतिरोध निकालेंगे? तुल्य प्रतिरोध हम लोग निकालेंगे एक बटे आर, ठीक है, एक बटे आर वन प्लस एक बटे आर टू प्लस एक बटे आर थ्री, ठीक है, डैश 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 कितने एन माने तो आर एन लिख देंगे, ठीक है। तो हमने मान लिया कि ये क्या है, आर डैश है और ये क्या है, आर डबल डैश है, हमने मान रहे हैं, ठीक है, यानी आर वन बराबर आर टू बराबर जो आर एन है उन सबका मान क्या है, आर है। तो अगर श्रेणी क्रम में हम बात करें, श्रेणी क्रम में जो तुल्य प्रतिरोध हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, R plus R plus R dash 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 R, ठीक है। तो ये कितनी बार जुड़े हुए हैं, ये हमारे एन बार जुड़े हुए हैं, तो यहाँ तुल्य जो प्रतिरोध आ जाएगा वो क्या आ जाएगा, एन आर आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पर अगर हम निकालें तो एक बटे आर डैश बराबर एक बटे आर, सबका मान हमने आर मान लिया तो एक बटे R dash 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 एक बटे आर, ये कितनी बार जुड़े हुए हैं, एन बार जुड़े हुए हैं, तो एक बटे आर डैश का मान क्या आ जाएगा, एन गुणे एक बटे आर, ठीक है। तो आर डैश बराबर क्या आ जाएगा, आर बटे एन। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि जब हमने श्रेणी क्रम में जोड़ा था तो क्या हुआ था, एन का गुणा हुआ था, ठीक है। एन क्या है, यहाँ पे कोई भी नंबर हो सकता है जो कि एक से ज्यादा हो, ठीक है। एन बराबर क्या होगा, दो तीन चार, ठीक है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है, लेकिन दशमलव या उसमें नहीं होगा, ठीक, ऋणात्मक नहीं हो सकता। तो एन का जब गुणा करेंगे आर में तो हमें क्या मिलेगा, ज्यादा वैल्यू ही मिलेगी, ठीक है। यहाँ क्या हो रहा है, भाग हो रहा है, तो हम देख सकते हैं कि आर डैश जो है वो बड़ा है किससे, आर डबल डैश से, ठीक है। तो जब हमें प्रतिरोध का मान अधिकतम चाहिए होगा तो हम अपने प्रतिरोधों को किस क्रम में जोड़ेंगे, हम अपने प्रतिरोधों को श्रेणी क्रम में जोड़ेंगे। तो हमारा आंसर क्या होगा, श्रेणी क्रम, ठीक है। श्रेणी क्रम में प्रतिरोधों को जोड़ने पर परिणामी जो आता है, परिणामी प्रतिरोध जो आता है वो अधिकतम आता है। तो हमारे क्वेश्चन का यही आंसर हो जाएगा, यही हमसे पूछा गया था। Thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।